मिथुन रासी वालों का आजिका रासी फल यणी की 30 अक्टूबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 30 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर दसी नक्षत्र है रेबती पक्ष है सुक्ल पक्ष दिन है सुक्र वार आजिके दिन सुर्य उदय का समय है 6 बजी के 31 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 37 मिनट में रितू है है मन्त आजिका दिन काल है 11 घंटे 5 मिनट 11 सेकेंड का महिना है अस्विन आजिके दिन सुब समय सुरू होता है 11 बजी के 42 मिनट एम से 12 बजी के 26 मिनट पीम तक असुब काल सुरू होता है 8 बजी के 45 मिनट एम से 9 बजी के 29 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 10 बजी के 41 मिनट एम से 12 बजी के 4 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आजिका पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आजिके दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें शबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके घर पड़ीबार के बारे में दोस्तों घर पड़ीबार के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानने तोर पे बहुत जियादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आज से पहले अगर आपके घर पड़ीबार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो उस पड़ेशानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा क्योंकि इस काम को करने में आपका शमय आपका भग आपका शात अवश्य देगा लेकिन अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानने रहेगा न जियादा बेहतर न जियादा खराब दोस्तों आज के दिन अगर आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या हो तो उस पड़ेशानी को आपको खुद ही खत्म करना होगा क्योंकि आज के दिन अगर कोई बाहरी इंसान आपके प्रेम शंबंध में इंटर फेयर करता है तो आने वाले शमय के दोरान आपको पड़े सानी का शामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके कामकाज आपके बेपार बेबसाई की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन अगर आप अपने कामकाज में अपने काड़े अच्छित्र में कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले अपने कर्मचाडियों से आपको वर्ता लाप करना होगा वैसे अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें तो दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने रहेगा न ज्यादा बिहतर न ज्यादा खराब तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए अनोखा टोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है मित्रों टोटका बहुत ही ज्यादा सामानने है आपको करना क्या है कि सफेद और काले धागे को मिला कर अपने पैर के अंगूठे में आपको बंधना है अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदार हो जाएगा दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है तीन यनिकी थ्री आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है नारंगी और सुनहरा तो यही था आजी के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद